हेलो एब्रिवन आज एक smps के उपर हमें काम करना है तो वह smps में जो problem हमने find out किया है ठीके वह problem थोड़ा unique है जो आपको भी मिलेगा सो पहले आपको थोड़ा demonstration परपस के लिए मैं थोड़ा कुछ चीज आपको दिखाना चाता हूँ उसके बाद हम लोग उसके उपर काम करेंगे देखो यह हमारा consistent का अच्छा वालबार सप्लाई है ठीक है यह अच्छा वालबार सप्लाई है अगर मैं इसे trigger on करूँ इधर पर देखो यह थोड़ा card card में थोड़ा problem हो रहा है anyway देखो इसमें coding है proper ओके देखो बोर्ड ओन है ठीक है से प्यों भी हीट अप कर रहा है ठीक है कि अधर सब्सक्राइब देते हैं वह सब्सक्राइब इसमें दिस्वे भी वनेगा कर्ण कार्ट स्टक हो लिया क्या एक सब्सक्राइब देके देखते है कि मुस्ट पॉपली इसका कार्ड मनम अमारा डिस्पे बन गया है ठीक है और ओवारेटिंग के वजए से थोड़ा प्रॉब्लम कर रहा है तो यह जो हमारा मदर बोड है यह डिस्प्ले है इसमें ठीक है और आप देख सकतों कोडिंग भी जेनरेशन कर रहा है थोड़ा मैं दीखाना चाहता हूं और एक सेकंट कार्ड लूज हो रहा है ठीक है बीप आएगा वन सेकंड रूख जाओ थोड़ा हीटिंग हो गया था सिप्यू ओके बीप आ गया यह देख सकतों डबल जिरो टूपे है ठीक है डिस्प्ले है हमारा बोड में तो आपको य इसमेध में आगया यह बोड हमरा ओके है एसम पीज़ भी ओकई है बोड हमारा ओके है यह हमारा केस नहीं है जो केस से वह अभी मैं कि अ अबारे काम से 네 यह बहाराइस संपिये से ओके आप इसे 800 व.go.schn.tv गूल या तैप धीकर फ्रॉंट इक का है तो इसका प्रॉब्लेम देखो ठीक है अगर मैं इसे इधर पर इंजिक्ट करूंगा और 12 वोल्ट हमारा सीप्यू का पावर्ड भी डाल दूंगा इधर पर देखो हमारा स्टैंडबाइ बन गया ओके देख सकते हो और आई थिंक ठीक है इधर पर स्टैंडबाइ बन रहा है तो अभी अगर मैं ट्रिगरिंग करूं देखो यह 0-0 पर ऐसा वाला जो केस है ठीक है आपको यह सॉल्यूशन आज दिखाऊंगा स्टैंडबाइ देख सकते हो स्टैंडबाइ इसका फूल स्पीट से और आगर आप वोल्टेज चेक कर गए एवरी वोल्टेज प्रेजन थे बट एक को छोड़के वही रिजन है आपका नोड इस प्रेका अगर आपके पास ऐसा स्टैंडबाइ जिसका पावार ओके है बट देख लो देखो 3 3.3 वोल्ट 5 वोल्ट यह 12 वोल्ट ठीक है यह माइनस 12 वोल्ट ठीक है एवरी वोल्ट इस प्रेजन है तो बट इस में फिर भी डिस्पे नहीं बन रहा है देखो 004 पे है ठीक है तेसे में यह एक यूनिक दिक्कत आता है जो SMPS चलता है बट फिर भी बोर में डिस्पे नहीं आता है 004 प्याट का रहता है यह पूरा जो केस है यह है पावर गूट का खेल ओके अब देखो पावर गूट जो है हमारा वो है यह जो हमारा यह ग्रेव एर दिख रहा है यह ग्रेव एर पे ठीक है अगर मैं थोड़ा क्लोज अप कर लो इधर पर फोक था क्या होता है हमारा ग्रे वएर में 5 बॉल्ट मिसिंः हो जाने से देखो यह रिफक हो ग्रेव एर में हमारा वोल्टेज 0 0.00 sorry 0.06 एकदम 0 वोल्ट सो ग्रेव एर में वोल्टेज मिसिंग होने से हमारे एक्जेक्ट ये प्रॉब्लम क्रियेट होता है ठीक है जो बोड अच्छा है वो भी नोड इस पर में चला जाता है अगर आप रानिंग जो SMPS मैंने इधर पे दिखाया वो अगर आप थोरा देख होगे एक सेकंट अधर पे आपको मिलेगा ग्रेव पे 5 वोल्ट ठीक है और जब तक वो 5 वोल्ट नहीं बनेगा आपका बोर्ड में डिस्प्ले नहीं बनेगा ठीक है कोडिंग 00 आके रुख जाएगा देख लो मैं फिर से एक बात दिखा देता हूं ठीक है तो यह अन किया मैंने थोरा सब उपर ले लेता हूं इसे फिर से थिक है तो यह कि अमिलेखो कोडिघ आ गया फिर से ठीक कोडिग जिनाइट कर गया अभी अभी तो बीप यहुँआ चिकर से division घृत हें दो लेटा हो यह देखो इसलों आगर मैं पूश आगर मेरे मर्लिमेडर का प्रोब रखोंगा तो यह फाइफ फॉल्ट है ठीक तो जिधर पर यह देख लो यह जो ग्रे इधर पर 5 वोल्ट हमारा ठीक है प्रेजंट है तो अगर आपके पास ऐसा सप्लाई है जिसका 5 वोल्ट ग्रेव एर में मीसिंग है उसे आप कैसे रिप्यार करोगे आज उसके बारे में यह वेडियो है ठीक है एक SMPS का एक छोटा सा जो पावर गुट का एरिया होता है उधर पे यह प्रॉब्लम आता है उसके वज़े से तो आपका पूरा SMPS रानिंग रहेगा बड़ आपका बोड में डिस में नहीं बनेगा SMPS जब रिप्लस कर दोगे आपका बोड में डिस में बनना चालू हो जाएगा ठीक है ऐसा डायरेक्टली सेलूशन नहीं आ रहा है ठीक है तो एक बाइपस वे भी मैं आपको बता दूंगा ठीक है जिससे आप इसका प्रॉब्लम सॉल्व कर सकते हूं ठीक है चला तो मैं थोरा कैमेरा को पोजिशन कर लेता हूं यह मेरा नया मैट है ब्लू मैट बहुत ही साइज में बिग है इसमें बहुत अच्छा लगा दो तीन जगा पर मैगनेट दिया है इधर पर साइड में तो जो स्क्रूज है वह हम मैगनेट पर छोड़ सकते हैं वह चिपक जाएगा यह क्ति हमने ऊपिन कर लिया बहुत धूल मिट्टी है वह हमारा कॉंसा अभी तो नहीं है पहले देखो एक प्रोब्लेम मुझे मिला इंपूट का कैपसिटर फूला हुआ है एक कैपसिटर फ्लैट है एक का ऊपर पूरा फूला हुआ है ठीक है यह अमारा पहला प्रॉब्लेम है बट इसके वज़े से पावर गुड मेसिंग नहीं है ठीक है अलग रिजन से मेसिंग हो सकते हैं मुझे लगते हैं मुझे थोड़ा इसके उपर ब्लोवर बगरा पहले चलाने नहोगा बहुत धूल मिट्टी है ठीक है मैं चलाया था और जब इसका क्लोज ल यह जो वैर है ग्रे वैर यह इधर पर लिखा भी है पीजी पीजी का मतलब है पावर गुड ओके तो यह लाइन में शॉटिंग हो सकता है यह लाइन का पूल अप होता है यह लाइन 5 वोल्ट से ठीक है तो हमें देखना होगा यह कौन सा रिजन के वज़े से हमारा यह सेक् जो 10 था उसे थोड़ा हडा लिया ठीक है तो चलो अब यह से ओपन करते हैं और देखते हैं हमारा प्रॉब्लम क्या है ठीक है फाइंड आउट करने की ट्राइ करते हैं और इसका मैं बता देता हूं इसका क्या-क्या विजन हो सकता है पहले यह पूल अप होता है 5 वोल्ट स क्या है पूल अपका जो रिजिस्टर है वह खराब हो सकता है ठीक है हो सकते रहीन कर देखेंगे तो यह जो PG का लाइन है यह IC में यह जा रहा रहा है ठीक है और आइसी नोट डाउन कर रहा है हां हमारा पावर गूट का सेक्शन ओके है बट देखो अभी पावर गूट मिसिंग है फिर भी हमारा इसमपीएस परफेक्ट्ली ओन है सो हम इसे बाईपेस भी गर सकते हैं अगर इसका इसी high selling मिलता है उस पीन से मैंने ऐसा रेप्यार किया है जो इस पीन से जट Iclys на है एवरिटीट कैसे बॉर्ड ने गों से हिएवर बीर्ड घ्रक्ली तो होग मेंग आप कटिंग कर दो और उसके यृदर पर हमारा 5 वूल्ड जो हमारा मेन पावर का फाइप बोल्ट है उसका हेल्प लेके आप इधर पर फाइप बोल्ट दे दो रेइस्टर के थो ठीक है तो वो भी बन जाएगा ठीक है वैसे आप बाइपास भी कर सकते हो तो इसका थोड़ा देखना परेगा हम लोग अगर मैं अल्वेज बोलता हूं बाइबुक चलो ठीक है तो बाइबुक हम लोग पहले ट्राइब करेंगे अगर यह होज जाएगा तो अच्छा है अगर नहीं होता है अगर ऐसा होता है जो हमारा भाई इसमें जो प्रॉब्लम है वो आईसी से थ्रू आ रहा है और राइट नाउ आईसी मैं रिप्लेस नह करना चाता हूं फिकॉस आईसीं आइसे आपको पास अवुल्हलाबल होगा फिक ट्रुक है यह आपको नहीं मिलेगा यह क्रॉब मदर वोट से मिलता है तो आपके पास ऐसा करभा आप मदरवोर्ट रहना चाहिए ठीक है वो सब के पास नहीं रहता है विकोज यह SMPS तो उतना कॉमन नहीं है जितना हमारा नॉर्मल वाला है ठीक है यह कम हाता है ठीक है इसे 800 वाट का अपको देखने में कुछ भी अंतन नहीं लग रहा है इसमें ट्रांजिस्टर बगेरा भी सेम लगा है ज्यादा करेंट का मोस्ट पॉबली नहीं लगा है रंगल लगा है तो अच्छा है तो यह सच मुछ में कारेंट डेलिवार गड़ सकता है हमारा प्राइमरी में एक कैपसिटर फूला हुआ मिला उससे हमें रिप्यार करना होगा रिप्लेस कर देना होगा तो नहीं होता है कैपसिटर तो चला फाइब वोल्ड का जो पावर गूट का सेक्षन तो थोड़ा सा मैं पहले डायक्नोस कर लेता हूं क्या उसका कंडिशन तो देखो यह हमारा gray wear है यह पहला है इसमें इधर पर लिखा है PS power जो switch है वुसके line है PS और PG power good है तो यह वाला जो pin है यह तो यह वाला पीन है तो यह वाला पीन हम लोग तो देख रहे हैं भाई यह directly connected है directly connected है इसमें और इधर से एक यह एक कैपसिटर है देख सकते हो कि अबसेटर मार्किंग है और एक register यह इधर से इधर तक आया है ठीक है तो यह 5 वोल्ड इधर से इधर तक आएगा है because यह घूम के यह घूम के इधर आ रहा है यह तो 12 वोल्ड का लाइन है चलो ठीक है मल्टिमीटर से बिपिंग पे हम लोग चेक करते इसका track बगेरा कि धर पे कौन जा रहा है ठीक है पहले देखते यह क्या ground के साथ कोई की बिपिंग आ रहा है ठीक है तो यह हमारा ground है देख सकतो black wires ठीक है इधर पर coming हो रहा है ठीक है आ रहा है तो इधर पर हम लोग रखके यह point पे देख लेंगे देखो तो शौटिंग तो नहीं है प्रोब rotation करके देख लेते हैं 600 के करीब है 500 600 तो शौटिंग हमारा नहीं है पहला तो यह जो line है यह जो line है इस देखो इस point पे है एक register है बाद में दिखा था और directly यह इधर पर connect हो रहा है आइसी पर आइसी का PIN नमबर क्या है इसी का PIN नमबर है इधर से 123455 राइट इधर से 12345 सॉरी यह इधर पर आ रहा है तो 123456789 10 11 11 यह है इस साइट से यह जा रहा है पीजी यह बाला है ना नहीं यह बाला है इस साइट यह 11 नमबर क्या ओके सब्सक्राइब नमबर 11 जो है वो हमारा पीजी है पावर गुड़ इधर पर पहले तो हमें शॉटिंग नहीं मिला ठीक है यह पहला बाल बाल इस्टर एक दम पहला बाला ठीक है क्या है इसका वैलू है कि यह है वांकी का रिजिस्टर ओके ब्राउन ब्लैक रेड गोल्ड ओके वान के यह वान के का रेजिस्टर चलो देखते हैं वान के हमारा कैसा है टू के पे पे मल्टिमेटर रखें अपने रेजिस्टर भी अच्छा होगा यह देखो एट हंड्रेड आ रहा है तो इसमें पावर गुड हमारा बन कीम नहीं रहा है देखते यह 5 वोल्ड यह जो रेजिस्टर है वो किधर से पूल आप है तो रेजिस्टर का जो एक लास्ट एंड है वो तो इधर पर आ रहा है जो हमारा पावर गुड का है ठीक है इस पॉइंट पर इस पॉइंट से 11 कनेक जाने के एधर आ रहा है एव कि इसे घूं के फिर किदर गया भाई इधर से एक सेकेंट मैं लोज कर गया इधर से इधर इधर आ गया इधर से घूं के इधर आया ठीक है इधर से ऐसे ट्रैक जा रहा है एसे ऐसे घूम घूम के जा रहा है तो इसका मतलब यह जो resistance है यह resistance डायरेकली हमारा 5 वोल्ट से यह जो 5V है यह 5V है इधर पर फिर 5V ना बनने का रिजन क्या है Most Probably इधर पर choking है ठीक है जो यह line है हमारा यह जो PG का line है यह choked है choking जो है यह DC का major fault होता है ठीक है जो shorting भी नहीं है और उसमें power भी नहीं बन रहा है यह हमारा PG का लाइन है तो हम लोग क्या करेंगे पहले एक बड़ एक ट्रिक ट्राइ करेंगे चोकिंग को हटाने के लिए ठीक है जो चोकिंग है यह आप सम्टाइम हटा सकते हो इंजेक्टिंग दा पावर ओके इधर पर मैनुवली अब DC से पावर इंजेक्ट कर दो तो क्य भी नहीं है यह डारेक्ली 5600 ओम के साथ हमारा कनेक्टेट है तो आसा तो नहीं होना से यह ठीक है मैं मेरा माँ DC को 5 वोल्ट में सेट करता हूं यह थोड़ा रिडियूस कर 5.25 में 2 वोल्ट मिनिमम में तरे इंट रिडियूस कर देता हूं करेंट मिनिमम अब पकर लो 1 कि जल रहां हूं पावर एक सो कि यह c है मेरा ठीक हैं DC का प्रोबस यह देख लो 5.18 ठीक है और 1 अम्पीर करेंट तो अभी यहां current consumption है because इधर पर 5 बोल्ट आना चाहिए अगर शॉर्टिंग होगा तो इधर से 5 बोल्ट के लिए हमारा हीटिंग चालो होगा ठीक है तो देखो इधर पर मैंने टाच किया अभी इसका current consumption कितना है मालूम है 0.003 आपको मैं दीखाता हूं ठीक है कि आपकेकश तauro AI बजसें थी नहीं होगा दीक होका हूरि है यह वायर इंगी तो आथ तो यहạtंएर करते है इंगे उचले मैं गुशा दिया और एक ykरी और नहीं साड़ी ब्लैक पर इसका होगा हम इधर से वम्रावर प्ले आट कर नहींग दूंता कैंने आदो दूखते इह मैंने माइनस दे दिया और ये मैंने प्लास दे दिया ठीक है देखो कितना लो एंपयर कंजंप्चंज़न है देखो 0.02,0.03 उका इसका मतलब 2 मिली एंप्यर और 3 मिली एंप्यर ठीक है और अगर आप इस पॉइंट पे ठीक है इधर पे देखो तो ये ग्रे पे अभी फाइब बोल्ड आ रहा है ठीक राइट नौ निक और कोई सिकेंड मल्टिमीटर इधर पे मैंने पास है तो सही एक सिकेंड मैंने पास क्लैम्ट मीटर है ओक है बहुत दिनों से चला नहीं है यह आपके लिए डबल ट्रिपिल वारी से कर रहा है एक नया संशाइन का प्रोग भी लिया है जो वहां निडल प्रोग है इससे थोड़ा दिखा देता हूं अपके लिए इससे आप प्रॉपल ही समझ सकते हो जो हां मैं क्या कर रहा हूं इस पॉइंट पर चोकिंग मुस्पब लिए चोकिं प्रोबिंग को सेट कर लेता हूं ठीक है तो इससे मैं उधर पर आपको दिखा सकता हूं इसका क्या कंडिशन है विकाज यह मल्टिमेटर तो इधर पर इंगेज्ड हो गया ठीक है इधर पर देख सकतो फाइब बोल्ट कंटिन्वास है इससे इधर पर स्टेक करो भाई नह इसको थोड़ा दिखा देता हूं इस मल्टिमेटर को यह देखो निडिल प्रोबोक है बहुत ही अच्छा है आई सी कर चेकिंग के लिए यह इधर पर हमारा 5.4 वोल्ट दिखा रहा है ठीक है थोड़ा बैटरी लो है इसलिए थोड़ा जादा दिखा रहा है कोई बात नही अगर मैं इधर पर बोट पर चेक करूँ अब देख लो अगर मैं बोट पर चेक करूँ तो यह माइनस पर और यह हमारा पॉइंट पर देखो 5.4 जो बोल्टेज हमारा मैंने इंजेक्ट किया है वो प्रेजन्ट है ठीक है और पिन नमबर 11 में यह पिन नमबर 11 इसमें भी है अगर आप देखोगे अच्छे से यह हमारा पॉइर पॉइंट से यह दिखे रहा है ना यह गोम कि इधर पर पहा रहा है तो everything okay है फिर भी हमारा far good नहीं बना है ठीक है तो इसे open कर देते हैं फिर से चला के देखते हैं अगर choking हुआ DC है circuit में choking आता है तो अगर choking हुआ तो अभी इसमें हमारा 5 gold बनना चार्ज हो जाएगा ठीक है अगर choking नहीं हुआ तो इसमें कोई problem हो रहा है इस्टर बगरा कोई damage हो गया इसके वाज़े से भी हो से ठीक है तो एक सेकंट रूब जाओ मैं थोड़ा setup को ठीक कर लेता हूँ चलो अभी एक इधर पे जो हमारा connector है इसे प्लेस करते हैं ओक्या हो देखते हैं हमारा जो प्रॉब्लम हो वह अभी क्या कर रहा है विकास according to theory इधर पर कोई भी शौटिंग नहीं according to theory हमारा register होके है तो फिर 5 बॉल्ड क्यों नहीं आ रहा है हमारा main 5 फॉल्ड भी present है जो main power का 5 बॉल्ड मैंने वीडियो के शूरू में दिखा दिया जो 5 बॉल्ड है वह हमारा फेस किया है ऐसा exact problem ठीक है तो आपके पास भी आएगा जो SMTS okay होगा वैट उसका display नहीं बन रहा होगा just up check कर लो power good उसका okay है के नहीं उसमें 5 बॉल्ड आना चाहिए अगर 5 बॉल्ड नहीं आ रहा है तो आपका ऐसा problem आएगा ठीक है तो यह मैंने डायरिक्ट मैं अन कर रहा हुँ ठीक है कोई यह नहीं है ओके एक सेकंद पहले डायरेक्ट-on नहीं करूंगा विकोज इधर वे खराब क्याप सिरा रहे थोरा रिप्लेस कर देख लेते है अगर रिप्लेस कर सकतो विकोश सच इसे चंज कर दो इसे जैंज कर दो इसे चर न 20-200 वोल्ट का ठीक है तो यह ओक है अच्छलों इसे लगा देते हैं इसका जो पींस है वो थोड़ा ठीक है देर पर कैसे लगेगा एड़ों नो देख लेते हैं थोड़ा एरिया है इसे थोड़ा क्लीन करते थे पहले इसमें नहीं जुसेगा विकोज यह बहुत ही मोटा है ठीक है यह पतला नहीं है नॉर्मल के तरह और यह इसमें नहीं जाएगा भाई ठीक है मैं देखता हूँ और मेरे पास कैपसिटर क्या है अब मेरे पास यही 460 का है बहुत है ठीक है चलो इसका थोड़ा हमें इसका जो क्या बोलते हैं जो होल्स है इसे थोड़ा हमें इंक्रीस करना पड़ेगा ठीक है इसे प्रपल ले लगाना होगा इसका मुझ में सोल्डर लागा है ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है ठीक होड़ा सोल्डर वगरा हटा लेका हो करूश है ठीड़ कर देडियो close minus देख के लगाना होगा ठीक है ठीक हू outta है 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 डारेक पावर ओन कर रहा हूं ठीक है इसलिए मैंने पहले का पस्राइब चेंज कर लिए फुला हुआ है तो देख सकते हैं यह मैंने कैपसिटर लगा लिया इसका हेड पूरा प्लेन है बटी मेरा लाइब वीडियो हैं कर गया था कैसे हुआ मालूम नहीं कैमेरा क्या फोन का क्या प्रॉब्लम है वीवो एक सिक्स्टी है बता हूं इतना महेंगा फोन में भी ऐसा प्रॉब्लम सो च अब पावर बगरा कुछ भी नहीं दिया जस्ट कानेक्ट किया था ठीक है तो हम लोग थोड़ा उपर ले लेंगे आप लोग को ठीक है नहीं तो मल्टिमेटर बगरा सब कुछ नहीं दिखेगा तो पहले जो चेक करना है वह हमारा 5 वोल्ट नॉर्माली जो स्टैन्बाई ह वह हमारा आ रहा है कि नहीं तो किस में आएगा यह पिन पर आ और ग्राउण पर आएगा राइट विक्योज यह हमारा ग्रीण पिन है तो चलो पहले on करते हैं यह on कर दिया ठीक है तो इधर से मैं पहले दिखा देता हूं ठीक है यह green और सॉरी black and green यह देखो आ गया 5 वोल्ट इधर पर देखो तो मैं जो बोल रहा था वो इस पॉइंट पर बोल रहा था ठीक है यह हमारा पीजी का पॉइंट था power good power good on होने के बाद बनेगा ठीक है ठीक है good तो अभी इधर से मैं शॉर्टिंग करता हूं ठीक है तो हमारा हमारा smps चालू हो जाएगा तो यह green wear और black wear को short करना है यह green wear black wear मैंने short कर दिया ठीक है तो इसका power supply voltage बन गया होगा देखलो यह 3.3 बन गया यह 12 बन गया यह हमारा यह क्या है भाई ओकी इसका 5 missing है और नहीं मैं सोच रहा हूँ 5 missing है क्या इधर से लूज हो गया फाइब तो दिखा था राइट हाँ वीडियो के शुरू में दिखा था 5 क्या हुआ भाई बंद क्यों हो गया मेरा smps अरे ऐसे कैसे चलो देख लेते हैं मारा स्टैंडबाई हा स्टैंडबाई तो ओके है तो फिर बंद कैसे हो गया चलो फिर से स्वीचिंग करते है थोड़ा ट्वीजर में फ्लक्स लगा हुए उसलिए हो सकता है connection ही मिला नहीं भाई यह तो switching ही नहीं किया चलो एक बार बंद करके on करके देखते है ठीक है ऐसा हो सकता है इसके वज़े से कैसे क्यूं हो मालूम नहीं ठीक है थोड़ा सा restart होता है ठीक है होल्टे जाया फिर बंद हो गया ऐसा क्यों है चलो फिर से देखते हैं क्यापसिटर बगारा डिस्चार्ज हुआ है इंदर का आउट्पूट पर है हाँ नहीं अभी 60 के आउट 65 का डाउन फोल्टेज है क्यापसिट्रस में ठीक है तो थोड़ा डिस्चार्ज करना होगा न अब यह जिरो हो गया ओके तो फिर से पावार अन करते हैं और देखते हैं यह मैंने पावर अन किया ठीक है सो इधर पर चेक करा देता हूं ग्राउंड से यह फाइब वोल्ट आ रहा है ठीक है पड़ स्वीचिंग नहीं हुआ क्यों नहीं हुआ ऐसा तो नहीं होना चाहिए था यह मैंने शॉट कर दिया अभी देखते हैं यह देखो फिर से आ गया 12 यह 5 यह हमारा 3.3 कोई disturbance हुआ था ठीक है most probably इसका output नहीं लगा है उसके बादे से भी हो सकता है तो अभी भी हमारा देखो 5 वोल्ट में कुछ भी नहीं है ठीक है चोकिंग नहीं है तो रेजिस्टर का इस पार्ट पे है इस पार्ट पे वोल्टेज ओके सोरी सोरी यह तो फाइब यह देखो यह 5 वोल्ट आ गया सोरी मैंने पहले तो इसमें ट्राई किया यह तो हमारा जो ग्रीन वैर है इसे शॉट करूंगा तो कैसे चला देखो इसे रार्किंग भी किया था थो थो थोड़ा प्रॉबिंग करने में गलती हो गया तो हमारा फाइब बन गया तो मैंने कुछ भी नहीं किया जस्ट फाइफ वोल्ट इंजेक्ट किया वाइफ बन गया बताओ यह की स्टडि आपने देखा है इसे बोला जाता है डीसी का इधर पर 5V है यह हमारा क्या है यह हमारा standby का जो power supply है उसके लिए है तो हम लोग इसे फिर से एक बाद trigger करते हैं ठीक है तो यह मैंने trigger किया चलो देख लेते हैं इधर पर पहले voltage बना की नहीं कि यह बन गया 12V तो अभी मैं इधर से दिखा देता हूँ ग्राउंड इस पॉइंट से मैं ग्राउंड ले लेता हूँ ठीक है यह ग्राउंड है और इधर पे मैंना पीजी था power good यह देखो यह देखो यह दर पे ग्रेवेर दिख रहा है ग्रे तो इधर पे ग्रेवेर पे अ इधर पे भी five bolt है proper ठीक है तो जो choking था उसके reason से ऐसा हुआ nothing else ठीक है कोई खराबी नहीं कोई दिक्कत नहीं just choking हो गया था तो DC circuit में choking का बहुत सारा मैंने case देखा है ठीक है मैं आपको छोटा सा एक story share करता हूँ ठीक है इसे fitting करने के साथ उसके बाद आपको दिखाऊंगा डिस्प्ले इसी smps में जिसमें अभी हमने रिप्यर किया है तो एक hp का तभी मैं वीडियो बगरा नहीं डालता था बनाता नहीं था इसलिए मैंने मेरे पास कोई इसका वीडियो नहीं है नहीं तो यह बहुत अच्छा एक वीडियो case study होता बड़ वह भी choking का ही था मैं बता ही एलिट बुक नहीं पैविलियन जीशिक्स का ठीक है पैविलियन जीशिक्स का एक मदर गोड़ाया था उसमें most probably R13 बगरा का बोर्ड होता है ठीक है तो उसमें क्या था नो पावर में था ठीक है उसका 19 वोल्ट ओके था सब कुछ बन रहा था ठीक है तो उसमें सब कुछ हुआ सरा है यह फाइब बोल्ड से आपका शौौ टflan है आइसी से आपका मेशिन हान है इसका मतलब आपको पार सब् Alberoyal ने बट उसका जो यह पॉइंट है यह क्या है यह मारा PGshamara इसी के स़ॉट है तो उसमेंट पर आपको क्या करना है जब अच्छासा लेलो लेड ये जो बляD होता है और 11 अशनल्स चाहिए धर सेpatक हुए ऋयुए और तरहा वाला 5G वोल्ट जो पूलिप रिजिस्टर रहेे वह तो आफ उसेbult default और फिर से स्टोरी में आते हैं तो वह जो मदरबूट था उसमें 19 वोल्ड प्रॉपर प्रेजन था सब कुछ प्रेजन था तो फिर भी वोड नहीं हो रहा है तो इस कंडिशन पर आपको मालूम है आपको आटी से चेक करना होगा ठीक है एक कृम है तो मैंने क्या कि आरे उसका जो है यो मैंने पहले एक बैटेरि sto केs कि लिए लगा होता है मैंने पहले चेक किया देखा बैटेरी ड्रेंट है रही है वह मालूम है जब यह डवबल डायोट से कनेक्ट होता है तो अगर आपका डायो बैटरी डेड़ है तो आपका विसी सी पावर कुट नहीं बनेगा बोर्ड जब पावर ओन नहीं है तब बर पावर देते ही उदर पर आ जाएगा तो मैंने चेक किया ठीक है डायोड बगरा ओके है पावर देने पर फाइफ थ्री वोल्ड आ भी रहा है तो मैंने जो इसका क्या बोलते है उसका जो बैटरी था उसे भी रिप्लेस किया फिर बात तो नहीं बना बद बनना भी नहीं चाहिए ठीक है ऐसे कैसे हो जाएगा तो उसके बाद जो मैंने उद्धर पर फाइंड आउट किया जो डायोड के बाद एक रिजिस्टर से हो के वह लाइन डाइरेकट ले जा रहा है ठीक है आपको मालूम आ है तो डायोड के इस तरफ वह वोल्टेज प्रेजन्ट है डायोड के बाद एक मैंने बताज्टर था ठी में नहीं तो यह क्लियर सिम्टॉम है जो हमारा आउटपूट है रेजिस्टर का ठीक है उसका आउटपूट शॉर्टिंग है इसके बज़े से ही ऐसा आता है तो मैंने सोचा भाई इसका पीसीज गया खेल खतम हमारा ठीक है कस्टोमार को पैक करके दे दो नहीं बनेगा यह ठीक है यही आकसर होता है बट तभी मैंने थोरा देखा थोरा मुझे लगा यहां भाई थोरा सा देखते है चोकिंग है कि नहीं ठीक है यह चोकिंग का प्रॉब्लम बहुत ही जादा आता है मैंने बता दिया आपको आप तो देख भी लिए ठीक है इस केस में मुझे नहीं मुझे मालूम था यह केस चोकिंग में बतल जाएगा ठीक है मुझे मालूम था इधर पर कोई जुगार लगाना पड़ेगा ठीक है डिरीकरेट नहीं था ठीक है था मैंनतो सोच तभी मुझे मालूम पर गया खास क्या घर सुमसर कि आगे में जाला है जो वोल्टेज नहीं बन रहा था वो भी चलाया और बोट को ट्रिगर करके देखा पावर इंजेट करके वेन पावर 19 वोल्ट उसके बाद देखा मेरा बोट भी चल रहा है ठीक है तो पूरा केस टाडी जो था पूरा केस था वह जस्ट चोकिंग का था ठीक है पूरा मदर ब करता है हम लोग 30 डेस सो उसमें वो प्रॉब्लेम रिटर्न भी नहीं आया ठीक है तो वो चल रहा है अभी भी कस्टमर ने 6-7 महिने के बाद एक बार विंडोस काने के रिए वो लेप्टप लेके हमारा शॉप के आया था तो हम लोग देखे वो बिंदस चल रहा है ठीक है तो चोकिन का है तो ध्यान रखो जब भी आपके पास ऐसा कोई कंडिशन क्रियेट हो रहा है तो अब जरूर उसका प्रॉपर वोल्टेज उधर पर इंजिक्ट करके देखो समने वाला जो रास्ता है वो क्लियर कर देगा ठीक है अगर वो चोक है नाई ठीक है वो क्लियर हो जा जाएगा तो SMPS हमारा फिट कर दिया मैंने ठीक है चलो एक पर फिर से मैं देख लेता हो उसके बाद हम लोग डायरेक्ट मदर बोर्ड में देखेंगे तो यह मैंने इधर में इंजिट कर दिया यह पावर ओन डायरेक्ट में चेक कर रहा है ठीक है यह मल्टमेटर आपको दिख रहा है थोड़ा उपाल ले लेता हूं ठीक है गुट पावर ओन कर दिया तो फाइब वुल्ट मिल गया मुस्पभाबली तो यह हमारा ग्राउंड और यह ग्रीन वैर यह पाइब भुल्ट मिल गया चलो ट्रिगर करते है तो देख लो फैन इसका फूल स्पीट से देख रहा हो तो अभी इसका जो पावर गुड है उसे एक बाद देख लेते हैं अभी इस पॉइंट पे इस साई पावर गुड मिलता है ठीक है आपको दिख रहा है ना थोड़ा फोकस कर लो भाई इसके बाद हमारा जो यह पावर गुड का लाइन और इसके पास में ही माइनस का लाइन है इधर वे देख फाइब वोल्ट प्रॉप पर आ रहा है ठीक है तो एकदम ओके है पावर सप्लाइग ठीक है अभी एकदम डिस्प्ले जो नहीं आ रहा था जो जिरो जिरो था इस सम्प्स में वही बोर्ड वही सप्लाई से आपको दिखाऊंगा डिस्प्ले ठीक है जलो थोड़ा सा इसे कनेक्ट कर देते हैं हाँ यह मैंने पावर आउन किया ठीक है देख सेकेंड अपको नहीं देख रहा है यह देख लो ठीक है मैं ट्रिगरिंग करता हूं ट्रिगर अधाई यह देख लेको पोडिंग आगे आना ठीक है बीप भी आएगा यह सौकेट धिला है ठीक है सौकेट का प्रॉब्लम में है आगया बीप आगया आपका डिस्प्ले सेम असे में पीएस से ठीक है अभी अगर आप चिप करो जल्दी जल्दी विकास सिप्यू में हीट 0.06 था अभी उसमें देखो यह प्रॉपर फाइब बनना है ठीक है कुछ किया हमने कुछ भी नहीं किया ठीक है यह देख लूँ ठीक है ग्रेव एर प्रीक ही मैं चेक खर रहा हूं ओके कुछ भी नहीं किया जैस्ट इसका चोकिंग था लाइन जैस उदर पर पावर इंजिट करो प्रॉब्लम सॉल्फ आप इसे बाहर में भी कर सकते हो ठीक है यह केस आपको स्टाडी करने के लिए आपका अंदर नहीं जाना है बाहर से भी कता यह कर सकते हो बट इसमें प्रॉ चोकिंग का केस होगा फिर भी तु वह रिलीज कर देगा ठीक है अगर रिलीज नहीं होता है तो डायरेक आप अपलाई करो वोल्टेज आफ्टर दी रेजिस्टर ओक्या विकॉर रेजिस्टर जो है वह करेंट लिमिटिंग डिवाइस होता है और कर देता है उसमें जब आ इसमें तो मैंने डायरेक नहीं किया मैंने जो इसका जो आउटपूट है ऐखें एकदम जो इधर पर जो आउटपूट है उसहर पर किया तो उसका मतलब वह वान के के रेजिस्टर के थूआइसी के अंदर गया ठीक है और आईसी चोक्ट था ऐसा नहीं बता रहा हूं वह मैं जब ट्रेक किया चेकिंग किया ट्रेक बाइट गया फाइब वोल्ट तक वह जा रहा था तब तब मैंने देखा वह लाइन बहुत से कनेक्टेड है रेइस्टर वगरा से तो कोई ना कोई जगा से वह एक चोकिंग था रिलीज करेंट जो है वह उधर पर क्या बोलते है लीकिंग हो रहा था ठीक है वह solve हो गया चो यह DC का एक बहुत बरा failure है जो यह condition create करता है वह motherboard में भी हो सकता है वह आपका supply में भी हो सकते कभी कहीं भी हो सकता है तो आपको यह चीज ध्यान लखना है और जब भी ऐसा case आए तो आप जरूर इसे ऐसे try करो ठीक है अगर नही प्रेक आप रिलीज कर दो विकाज SMPS जो वह आईसी का उस बाला जो पार्ट है ना वह पार्ट पे प्रॉब्लम है ठीक है ऐसा नहीं है वह आईसी टोटली खराब है जैस वह बाला पार्ट पे प्रॉब्लम है तो आप उसे डिस्करनेट करके आपको रिप्यर आपका हो जाए ठीक है वह आईसी नहीं मिलता है इसलिए मैंने वैसे ही कर लिया ठीक है तो वीडियो यही था अगर आपको कुछ सिखने मिला है तो जरूर लाइक और सब्सक्राइब करो और नहीं कोई और इंफर्मेटिव वीडियो के साथ आपके साथ मुलाकत होगी तब तक के लिए बा लाइ